नमस्कार, आज का हमारा पाठ है भारतीय गायिकाओं में बेजोड़ लता मंगेशकर। इस पाठ को लिखा है कुमार गंधर्व ने। इस पाठ में उन्होंने लता जी के गानपन की विशेषताओं का वर्णन किया है, यानी उनके गाने की जो विशेषताएं हैं उसके बारे में बात की है। गानपन का यहाँ पर अर्थ है गाने में प्राप्त होने वाली मस्ती या मिठास। इसके लिए गाने के आघात, लोच और सुलभता, यानी तीनों चीज़ें जो हैं कि किस प्रकार से लता जी गाती थी, उसमें कितना आघात है और कितना लोचशीलता है, फ्लेक्सिबिलिटी है, उसके बारे में लेखक ने लिखा है। श्रोताओं को आनंदित करने के लिए तीन चीज़ें होनी चाहिए किसी भी गाने में, उसमें स्वर, लय और उसका अर्थ, तीनों का तालमेल उचित रूप से होना चाहिए और गाने में नीरसता नहीं होनी चाहिए, यानी गाना सरस होना चाहिए, बोरियत नहीं होनी चाहिए। शास्त्रीय राग जो हैं उनकी शुद्धता पर अधिक ध्यान देने की कोई ज़रूरत नहीं होती है, क्योंकि गाना यदि आपका श्रोताओं को पसंद आ रहा है तो आवश्यक नहीं है कि शास्त्रीय राग ही उसमें हो। तो लेखक ने लता की गायकी की विशेषताएं कैसे बताई हैं? उनकी गायकी की सबसे बड़ी विशेषता है उनका सुरीलापन। सुरीलापन यानी मिठास। उनके भीतर एक अद्भुत तन्मयता है, वो गाने के भीतर डूब करके गाती हैं। साथ ही मस्ती है, लोच है, कोमलता है और मुग्धता है। मुग्धता यानी जो श्रोता है उसको मुग्ध कर देती हैं, मंत्र मुग्ध कर देती हैं, यानी श्रोता उनके गाने में ही डूब करके रह जाता है। उनका उच्चारण मधुर गूंज से परिपूर्ण रहता है। यदि आप लता जी के गाने सुनेंगे तो आपको एक मधुरता के साथ साथ उसमें गूंज भी दिखाई देगी, जैसे आपकी आवाज़ गूंजती है किसी चीज़ में। उनके दो शब्दों के बीच भी एक प्रकार की मधुर गूंज सी रहती है और जिसके कारण उनके जो दो शब्द होते हैं वो एक दूसरे में विलीन हो जाते हैं। दूसरे शब्द पर वो किस प्रकार से साधारणतया तुलना करके आ जाती हैं तो हम ये नहीं कह सकते कि दूसरा शब्द कब शुरू हो गया। श्रोता इतने उनके गायन में विलीन हो जाते हैं, मुग्ध हो जाते हैं, उनका गायन इतना कोमल है कि श्रोताओं को पता ही नहीं चलता कि वो उनका गाना कब फिनिश हो गया, कब ख़त्म हो गया। लता के गायन में कोमलता और निर्मलता का पुट अधिक रहता है। उनका गायन निर्मल भी है, यानी सॉफ्टनेस है, और उनके जीवन और विचारों की प्रवृत्ति भी उनके गायन में स्पष्ट नज़र आती है, क्योंकि जो भावनाएं होती हैं गायक की वो उसके गाने में भी दिख जाती हैं। वे करुण और श्रृंगार जैसे कोमल भाव वाले गीतों की गायिका रही हैं। करुण रस कौन सा होता है? करुण रस होता है दया का भाव, जिसमें दया का भाव हो। श्रृंगार रस होता है श्रृंगार से संबंधित रस और उससे संबंधित गायन लता जी ने किया है। लता का गायन शास्त्रीय दृष्टि से शुद्ध होता है। यदि हम बात करें शास्त्रीय संगीत की तो उन्हें उनकी लय और ताल भी शुद्धता लिए हुए होती हैं। चित्रपट संगीत को लोकप्रिय बनाया है उन्होंने, यानी चित्रपट संगीत यानी सिनेमा के संगीत को उन्होंने लोकप्रिय बनाया, अपनी मधुरता दी और वो साथ ही शास्त्रीय संगीत से मेल करके भी चलती हैं, यानी उससे अलग होकर के नहीं चलती हैं। हमारी दृष्टि से लता के स्वर में जो है पवित्रता, कोमलता और तल्लीनता जो है वो किसी में भी नहीं पाई जा सकती है। लता जी के बारे में अगर बात करें तो लता ने करुण रस के गाने भी पूरी उत्कृष्टता से गाए हैं। बहुत ही अच्छे तरीके से उन्होंने करुण रस के गाने गाए हैं। ए मेरे वतन के लोगों, अगर आपने ये गाना सुना है ए मेरे वतन के लोगों, तो यह करुण रस का एक गीत है। इस गीत के कारण पूरे देश की आंखों में आंसू आ गए थे। और इसी प्रकार ओ बाबुल प्यारे गीत ने करुणा की नदियाँ बहा दी। इन दोनों गीतों में पूर्णता भी है, निर्दोषता भी है और मार्मिकता भी है। ये गीत उनके श्रृंगारिक गीतों से किसी भी दृष्टि से कम नहीं है। यह बात अलग है कि उनके श्रृंगारिक गीत मधुर, मोहक और मनोरम होते हैं। देखिए, संगीत में बहुत सी संभावनाएं छिपी होती हैं, क्योंकि संगीत का क्षेत्र जो है वो बहुत व्यापक है। यहाँ पर बहुत सी धुनें, बहुत से राग और बहुत सारे स्वर अनछुए रह जाते हैं। हम सभी को नहीं कैच करके चल सकते। बहुत से सुधार अभी हो सकते हैं, अभी ऐसे ऐसे प्रयोग हो सकते हैं जिनकी और किसी की दृष्टि भी नहीं गई है। सिनेमा की में नए नए प्रयोग प्रतिदिन हो रहे हैं और अभी Hindi संगीत की बात करें तो यह पूरी तरह से स्पष्ट हो जाएगा कि रोज़ नई धुनें आ रही हैं, नए प्रयोग हो रहे हैं, नए गायक आ रहे हैं, नए नए स्वर सुनने को आपको मिल रहे हैं। तो कुमार गंधर्व इस आरोप से सहमत नहीं हैं कि लोगों ने जो है सिनेमा ने लोगों के कान बिगाड़ दिए हैं, यानी श्रोताओं के कान बिगड़ चुके हैं सिनेमा के कारण। उनके अनुसार चित्रपट संगीत से लोगों की संगीत रुचि में सुधार ही आया है, यानी कि जो सिनेमा का संगीत है उससे लोगों की संगीत रुचि सुधरी है। लोग पहले की तुलना में लय ताल से गाने लगे हैं और इस सुधार का जो सबसे बड़ा कारण है वो है सिनेमा। जो लोग सिनेमा के गीत सुनते हैं वो गाने में भी उनकी लय ताल अच्छी है, बोलने में भी उनकी लय ताल अच्छी है। तो कुमार गंधर्व क्या कहते हैं, लोगों ने पहले की तुलना में अभी सह स्वर गाना शुरू कर दिया है। यह बात ठीक है, लेकिन दूसरी ओर जो है चित्रपट संगीत के बोल कई बार बहुत सस्ते, अश्लील भी हो जाते हैं और उनकी देखा देखी लोगों की रुचि भी फूहड़ फूहड़ होने लगती है। विशेषकर युवा पीढ़ी को इस प्रकार के हल्के फुल्के या थोड़े अभद्र टाइप के जो गाने हैं वो पसंद आने लगते हैं। वे उच्च कोटि के गाने सुनना पसंद नहीं करते हैं। कुमार गंधर्व कहते हैं कि चाहे सिनेमा का संगीत हो या शास्त्रीय संगीत हो, सबका मूल आधार होना चाहिए रंजकता। रंजकता का यहाँ पर मीनिंग समझ लीजिए कि रंजकता का मतलब है मनोरंजन करने की सामर्थ्य, यानी कि उस गाने में कितना लोगों का मनोरंजन करने की समर्थता है, कितनी उसमें मस्ती, तन्मयता और मधुरता है। अच्छा गायन जो है उसमें मधुरता और तन्मयता का गुण सर्वोपरि होना चाहिए। शास्त्रीय संगीत गायकों से कुछ चित्रपट जो संगीत है उसकी लोकप्रियता से कुछ गुण सीखने होंगे। चित्रपट संगीत की मधुरता, लोच, सुरीलापन, सरलता, ये सब लता जी में पाए जाते हैं, जो खुद शास्त्रीय संगीत जो है यदि इनसे सीख ले तो एक अच्छा उनके लिए प्रयोग हो सकता है। कुमार गंधर्व के अनुसार लता मंगेशकर भारतीय गायिकाओं में बेजोड़ हैं और उनके सामने कोई भी गायिका ऐसी नहीं है जो उनके गायन के सामने टिक सके। उनसे पहले गायिका थी नूर जहाँ, लेकिन नूर जहाँ जी को लता जी ने बहुत पीछे छोड़ दिया। पिछले पचास वर्षों से लता जी पूरी तरह से संगीत की दुनिया में छाई हुई हैं और इतनी लंबी अवधि में अनेक गायिकाएं आई और गई, लेकिन लता जी का स्थान कभी भी चेंज नहीं हुआ, बदला नहीं। पचास साल के बाद भी यदि आज उनका स्वर सुने तो कोमल, सुरीला और मनभावन लगेगा। लता बेजोड़ इसलिए हैं क्योंकि उनमें सारे गायन के गुण विद्यमान हैं और वे शास्त्रीय संगीत से परिचित भी थी, सुगम संगीत भी गाती रही और सुरीलेपन और उनकी गूंज से श्रोता सीधे प्रभावित होते रहे हैं। उनके गाने को सुनकर देश के आम गायकों और श्रोताओं की संगीत अभिरुचि भी परिष्कृत हुई है, यानी अच्छी हुई है, सुधरी है। लता मंगेशकर का गायन शास्त्रीय राग और सुगम संगीत दोनों का मेल है। वे शास्त्रीयता पर कम और सुरीलेपन पर ज़्यादा ध्यान देती हैं। उनके गीत लोगों में बहुत ही प्रिय होते हैं और पचास वर्ष से अधिक तक की अवधि से लोग उनसे बहुत अधिक प्रभावित हुए हैं। कईयों ने तो लता जी से गायन सीखा। लता से पहले लोग बेसुरा गाते थे। उनके गानों से सधे हुए बोल सुनते सुनते आम लोगों की भी संगीत में अभिरुचि होने लगी। कुमार गंधर्व के शब्दों में सुरीलापन जो है वह साधारण प्रकार के लोगों को भी उसकी समझ आ गई है और इन सब का श्रेय लता जी को जाता है। उनका जो संगीत विषयक अभिरुचि पैदा करने में उन्होंने बहुत बड़ा हाथ बटाया है।
चित्रपट संगीत में उन्होंने करुणा रस और श्रृंगार रस दोनों तरह के गाने गाए हैं। लता के गायन के कारण आम लोगों में भी ताल और सुर की अच्छी समझ हो गई है। हम भी अपने श्रेष्ठ कामों में जनरुचि को संवारने में अपना योगदान दे सकते हैं, जिस प्रकार लता जी ने दिया है। संगीत के क्षेत्र में शास्त्रीय गायकों ने अपनी एक हुकूमत सी बना रखी है, जो ठीक नहीं है, और अपने विषय के ज्ञान को ही सर्वश्रेष्ठ कहना अहंकार माना जाता है, जो किसी भी कलाकार को ये अहंकार नहीं करना चाहिए। लेकिन यह एक मनुष्य की कमजोरी होती है कि हर व्यक्ति में अपनी कला का अहंकार आ जाता है। लता जी ने इस पर बहुत ही सकारात्मक प्रभाव डाला है। उनके गाने सुन कर के लोगों में गायन का परिष्कार हुआ है। लता की गायकी में शास्त्रीयता और मधुरता दोनों पर बल है। लोग उनके गाने जो है आनंद आनंदपूर्वक गाने लगे हैं। लता शास्त्रीय संगीत के हिसाब से उतनी पूर्ण नहीं थी, उनकी तुलना किसी शास्त्रीय संगीत से करना सही नहीं है। और जो प्रसिद्धि उन्हें मिली उन्हें किसी शास्त्रीय गायक को नहीं मिल सकी। लोग पहले शास्त्र को महत्व देते थे, वे आनंद और मनोरंजन के लिए कला का आस्वादन करते हैं और लता में यह गुण अधिक था। कुछ समय में ही उन्होंने श्रोताओं को मंत्रमुग्ध कर लिया और इससे यह प्रमाणित होता है कि व्यवहार और जनप्रियता का न कि शुष्क ज्ञान और शास्त्र का अधिक महत्व है। यानी कि आवश्यक नहीं है कि आप बहुत अधिक ज्ञान लेकर के लोकप्रिय हो जाएं, लेकिन यदि लता जी जैसी अपनी मधुरता है तो यह निश्चित है कि आप भी अपने क्षेत्र में जनप्रिय हो सकते हैं, लोकप्रिय हो सकते हैं, लोगों का आपको अधिक सम्मान मिल सकता है। सारे संगीत जगत को यानी सभी को लता जी से यह बात सीखनी चाहिए।